एक्चुअली में क्या है कि would that, would that को पढ़ाने का प्रयास कर रहा हूं। Would that की कंडीशन क्या है, स्ट्रक्चर क्या है और sense क्या बनेगा। पढ़ाऊंगा नहीं भी, कॉन्सेप्ट दूंगा, कॉपी पेन लेकर बैठो। मैंने क्या कहा बाबू, आपका कॉन्सेप्ट क्या है would that का। Would that को कंडीशन के माध्यम से पढ़ने का प्रयास करते हैं। एक्चुअली में would that की कंडीशन क्या है, सिर्फ तीन कंडीशन है भाई, तीन कंडीशन बताऊंगा अभी would that का कॉन्सेप्ट दिमाग में आ जाएगा। वो तीन कंडीशन यदि आपने दिमाग में डाल ली तो would that के sentence ऐसे बनेंगे, ऐसे कैसे भाई। यहां पर सबसे पहली कंडीशन क्या है, पर्सनल कैपेसिटी। क्या कहा जी, पर्सनल कैपेसिटी। पर्सनल कैपेसिटी हो गया। उसके बाद सर पर्सनल कैपेसिटी कैसे, खुद की क्षमता है ना, खुद की क्षमता। जब खुद की क्षमता, अपनी क्षमता खुद की होगी तब आपका would that का यूज होगा, लेकिन साथ में फरमाइश भी होनी चाहिए। क्या होना चाहिए, फरमाइश। पढ़ा नहीं रहा अभी, कॉन्सेप्ट दे रहा हूं, कॉपी पे ले लिया ना, कॉपी पे ले, कॉपी पे ले लिया ना, बहुत अच्छे। यहां पर देखो फरमाइश, सर फरमाइश कहां पर होगी, फरमाइश होगी ओनली आपकी पास्ट में। सर जब पास्ट में फरमाइश होगी तो sentence कैसे बनेगा, sentence बनेगा आपका काश से। कैसे भाई, काश से। जैसे कि काश मेरे पास किताब होती, तो कहने का मतलब मेरी पर्सनल कैपेसिटी थी, मेरी क्या थी, फरमाइश थी कि काश मेरे पास किताबें होती। काश तुम्हारे पास घर होता, काश तुम अमीर होते। तो यहां पर क्या है, पर्सनल कैपेसिटी या फरमाइश है। कहां पर, पास्ट में, जहां पर आपका वो फरमाइश जो आपकी पूरी ना हो, जैसे कि काश में राजा होता लेकिन था नहीं, होता। समझ में आ रहा बात? यहां पर राजा में था नहीं, मैंने क्या कहा, काश मेरे पास उस समय कार होती, तो इसका मतलब उस समय मेरे पास कार नहीं थी, तो नेगेटिव sense दे रहा है ना, नेगेटिव भाव दे रहा है। तो जहां पर आपका नेगेटिव भाव दे तो पर्सनल कैपेसिटी आ जाए, वहां पर आपका फरमाइश होगा, कहां पर, पास्ट में होगा। जो sentence बनेगा आपका काश से। सर स्ट्रक्चर क्या होगा, सबसे इंपॉर्टेंट चीज है स्ट्रक्चर और वर्ब। यहां पर आ जाओ, मैंने क्या कहा बाबूजी, सबसे पहले होगा आपका यहां पर would that. क्या होगा, would that. Would that के बाद आपका सब्जेक्ट आएगा, सब्जेक्ट के बाद आएगा वर्ब का सेकंड फॉर्म, वर्ब के सेकंड फॉर्म के बाद क्या भाई, अदर वर्ड। अदर वर्ड कुछ भी हो सकता है। सर अब बात यह है कि वर्ब का सेकंड फॉर्म आएगा, लेकिन कौन सा आएगा, कौन सा आएगा। यहां पर जो वर्ब का सेकंड फॉर्म आपका होगा, वर्ब का सेकंड फॉर्म या तो हो सकता है आपका हैड या फिर हो सकता है आपका वर। यहां पर वाज का यूज नहीं होगा, ये ध्यान कर लेना भाई, यहां पर वाज का यूज नहीं होगा, सिर्फ वर का यूज होगा। यहां पर आपका हैव का यूज नहीं होगा, किसका भाई, हैव का यूज नहीं होगा, ना ही आपका हैज का होगा, इन दोनों का यूज नहीं होगा। यहां पर वाज का यूज नहीं होगा, सिर्फ हेड का यूज होगा। सर जब हेड लगेगा तो sense कहां पर जाएगा, पास का।
कहां पर? पास का। जैसे कि काश तुम्हारे पास कार होती, पास कार होती, पास। उसके बाद, उसके बाद यहां पर जो sense जाएगा वो होगा बस होने का। जैसे कि मैं गरीब होता, मैं चालाक होता, काश मैं राजा होता। तो यहां पर पास की बात नहीं हो रही, सिर्फ होने की बात हो रही है। एक सेंटेंस मैंने कहा काश मेरे पास कार होती, पास कार होती, ठीक है। एक सेंटेंस में मैंने कहा काश मैं राजा होता, तो यहां पर पास की बात नहीं हो रही ना। तो जहां पर पास की बात हो वहां पर हेड का यूज होगा, जहां पर होने की बात हो वहां पर वर का यूज होगा। समझ में आ रहा बात? अब देखो एग्जाम्पल कैसे होगा भाई। सबसे पहले क्या होगा? पर्सनल कैपेसिटी होगा, फरमाइश होगा, काश होगा और would that का यूज होगा। किसके साथ? इस रूल के साथ ना। Would that आपका फिक्स है, would that आपका फिक्स है। और एक चीज और, एक चीज और, इन दोनों के लिए, इन दोनों हेड और वर के लिए सब्जेक्ट चाहे सिंगुलर हो चाहे आपका प्लूरल हो, सबके साथ ही आपका हेड या वर लगेगा, चाहे ही है चाहे सी है चाहे इट है, कोई भी सब्जेक्ट हो, सबके साथ क्या होगा? वर का यूज होगा और हेड का यूज होगा। अब देखो भाई एग्जाम्पल, अब एग्जाम्पल के माध्यम से पढ़ने का प्रयास करते हैं एक्चुअली में would that का यूज होगा कैसे। जैसे कि मैंने क्या कहा, मैंने क्या कहा, जैसे कि यहां पर मैंने कहा काश मैं राजा होता, would, would that I were a king. क्या कहा जी? वर अ किंग, काश मैं राजा होता। तो यहां पर मैंने क्या कहा? Would that. Would that के बाद क्या है आपका? आई। आई के साथ हमेशा क्या आता है? क्या आता है भाई? वाज। क्या आता है? वाज आता है, लेकिन टेंस में आता है। ये क्या है? ये आपका कंडीशनल है। क्या है? कंडीशनल है। जब कंडीशनल की बात आए तो आई के साथ क्या आएगा आपका? वर आएगा। तो वाज का प्रयोग मत कर देना। यदि would that के बाद सब्जेक्ट है तो सब्जेक्ट के बाद क्या होगा आपका? वर्ब का सेकंड फॉर्म आएगा डायरेक्ट। वो हेड हो सकता है या फिर वर हो सकता है। वर होने का sense देगा और हेड पास होने का देगा। अब यहां पर देखो मैंने क्या कहा, काश तुम्हारे पास कार होती, तो यहां पर कॉन्सेप्ट क्या होगा? Would, would that you, you had a car. क्या कहा जी? Would that you had a car. तो यहां पर पास होने का sense दिया किसने? हेड ने। हेड ने क्या दिया आपका? पास होने का sense. यहां पर वर ने क्या दिया आपका? होने का sense. किसका भाई? होने का। Would that, काश मैं राजा होता, राजा होता। यहां पर पास होने की बात नहीं है, यहां पर क्या है? काश तुम्हारे पास कार होती, पास कार होती, लेकिन क्या है आपकी पर्सनल कैपेसिटी थी, पास्ट में फरमाइश था। अब यहां पर आ जाओ, यहां पर मैंने क्या कहा, काश would that, काश उसके पास किताबें होती, काश उसके पास किताबें होती, he had, he had books, he had books, would that he had a books, कि काश उसके पास किताबें होती। तो यहां पर हेड क्या sense दे रहा है आपका? क्या दे रहा भाई? हेड आपका sense दे रहा पास होने का। यहां पर वर sense दे रहा किसका? होने का। कैसे सर? जैसे कि मैंने कहा Would that you were player, you were player, काश तुम खिलाड़ी होते। समझ में आ रहा ना बात? तो यहाँ पर वर ने क्या sense दिया, होने का। तो ये कॉन्सेप्ट आपको बताने का प्रयास कर रहा हूं। जो आपका would that है, would that आपका क्या भाई कंडीशनल सेंटेंस में आता है। किसमें भाई? कंडीशनल सेंटेंस में आता है। और एक चीज और, इसमें आपका वर का यूज होगा और आपका हेड का यूज होगा, जो कि दोनों ही आपकी वर्ब की सेकंड फॉर्म है। और इसमें वर के साथ एक वाज भी आता है, जो वाज का यूज नहीं होगा। एक चीज और, would that के बाद, would that के बाद आपको पता है हमेशा सब्जेक्ट होता है और उसके बाद क्या है वर्ब का सेकंड फॉर्म, उसके बाद अदर वर्ड। यहां पर जो सेकंड फॉर्म होगा वो हेड हो सकता है या फिर क्या भाई वर हो सकता है। जैसे कि मैंने क्या कहा, यहां पर हेड sense देगा आपका पास का, जो वर sense देगा आपका होने का। जैसे कि यहां पर सब्जेक्ट चाहे सिंगुलर हो चाहे प्लूरल हो, आएगा आपका वर ही, क्योंकि कंडीशन बता रहा है। क्या बता रहा है? कंडीशन। यहां पर मैंने क्या कहा, यदि मैं एक सेंटेंस और लेता हूं, मैंने यहां पर कहा would, would that he, he were, he were a teacher. क्या कहा जी? ही वर अ टीचर, काश वह अध्यापक होता। क्या कहा बाबूजी? काश वह अध्यापक होता। तो मैंने ही का यूज किया ना, ही के साथ क्या किया? वर किया। जबकि वर है प्लूरल, ही है सिंगुलर, लेकिन कंडीशन में क्या होगा आपका, यहां पर वर का यूज सबके साथ होगा, क्योंकि यहां पर कंडीशन बता रहा, फरमाइश बता रहा है, पर्सनल कैपेसिटी बता रहा है। कैसे जी? यहां पर would that I were a king, काश मैं राजा होता। Would that you had a car, काश तुम्हारे पास कार होती। Would that he had a books, यहां पर काश उसके पास किताबें होती। यहां पर मैंने क्या कहा, would that you were player, काश तुम खिलाड़ी होते। तो ये चीज आपको पता होना चाहिए। Okay, thank you, take care.